One, two, three, come on!
Very good evening all of you, welcome to Guru Dronacharya Academy. आज हम सीखने जा रहे हैं बेटा capital adjustments, जो कि हमारा दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो एंट्रेंस होने वाला है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। सर ये आप अलग से टॉपिक क्यों करा रहे हैं बेटा? बिकॉज ये हमारा 12th क्लास में रिलेटेड टॉपिक है जो कि हमने 12th क्लास में नहीं किया था, और इस बार जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस होने जा रहा है उसमें ये टॉपिक इंक्लूडेड है। तो सबसे पहले हम चैप्टर नंबर 4 जो आपका change in psr है उसकी कैपिटल, उसमें कैसे capital adjustments होनी है उसको सीखेंगे। फिर एडमिशन नेक्स्ट वीडियो में, उसके बाद रिटायरमेंट का, और उसके बाद इस सब के क्वेश्चंस करेंगे मिक्स करके। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए बेटा देखिए, यहाँ पर capital adjustment का मतलब क्या है कि जो partners की कैपिटल है उसको हमें एक पर्टिकुलर रेशियो में एडजस्ट करना है। सर फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि यहाँ पर तीन जने हैं, एक ए है, एक बी है, एक सी है। अभी इनके पास कुछ इस तरीके से टॉफ़ियाँ पड़ी हुई हैं। ए के पास 4 टॉफ़ी है, बी के पास 3 टॉफ़ी है और सी के पास 2 टॉफ़ी है। मैं अब ये चाहता हूँ कि जो ए बी सी तीनों के पास ये डिफरेंट डिफरेंट टॉफ़ीज़ हैं, मैं चाहता हूँ सबके पास बराबर बराबर टॉफ़ी हो जाए। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं काउंट करूँगा कि मेरे पास टोटल टॉफ़ीज़ कितनी अवेलेबल हैं। तो मैं टोटल इसका लगाऊंगा 4 5 6 7 8 9, यानी मेरे पास सर टोटल 9 टॉफ़ियाँ हैं। अब मुझे क्या करना है, इन सबको बराबर बराबर बांटना है। यानी मैं ये चाहता हूँ कि जो 9 टॉफ़ियाँ हैं ये इन तीनों में बराबर बराबर बट जाएं। अभी कैसे कैसे बटी हुई हैं, ए के पास 4 है, बी के पास 3 है, सी के पास 2 है। तो टोटल मिलाकर तीनों के पास 9 टॉफ़ियाँ हैं और मैं चाहता हूँ इनके पास बराबर बराबर टॉफ़ियाँ बट जाएं। तो बराबर बांटने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको 3 से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि partners कितने हैं, 3 partners हैं, 9 टॉफ़ी हैं। तो यानी 9 टॉफ़ियों को 3 जनों में बांटना है। तो बराबर बराबर बांटने के लिए मुझे सबको बराबर टॉफ़ी देनी है। तो 3 डिवाइडेड बाय 9 यानी ये आ जाएगा 3, यानी सर सबको तीन तीन टॉफ़ी दे दो तो ये टॉफ़ियाँ बराबर बराबर बढ़ जाएंगी। यानी पहले ए के पास 4 थी तो अब ए के पास 3 बचेंगी, बी के पास पहले 3 थी अब भी बी के पास 3 रहेगी, सी के पास पहले 2 थी पर अब सी के पास 3 रहेंगी टॉफ़ी। तो देखो अगेन मेरे पास टोटल टॉफ़ियाँ 9 ही बची, पर पहले जो टॉफ़ीज़ का डिस्ट्रीब्यूशन था वो किस रेशियो में था, four is to three is to two की रेशियो में था। अब किस रेशियो में हो गया sir, one is to one is to one की रेशियो में हो गया, यानी इक्वल में डिवाइड हो गई हैं। तो आप इसको बोल सकते हो कि ये ओल्ड रेशियो थी, ये न्यू रेशियो थी।
तो हमने यहाँ पर किया क्या, हमने यहाँ पर टॉफीज को एडजस्ट कर दिया एक पर्टिकुलर रेशियो में। अब यहाँ पर एडजस्ट कैसे हो सकता है, अब क्या करेंगे इसको ए से कहेंगे ए आपके पास चार टॉफी थी पर आपको रखनी कितनी है, तीन, तो आप क्या करो एक टॉफी, जल्दी बताइए क्या करेंगे। ए के पास चार टॉफी थी, हमने कहा ए आपको तीन ही रखनी है, तो हम ए से बोलेंगे ए एक टॉफी आप घर ले जाओ, ठीक है। बी को बोलेंगे बी आपके पास तीन टॉफी थी, आपको तीन टॉफी ही रखनी है, तो आप यहाँ पर कुछ भी मत करो। सी से बोलेंगे सी आपके पास दो टॉफी थी, आपको तीन टॉफी चाहिए, तो आप एक टॉफी और लेकर आओ। तो हमने ए को क्या बोला, एक टॉफी घर ले जाओ, ठीक है। और हमने सी को क्या बोला, एक टॉफी घर से ले आओ। बस यही करना है हमें कैपिटल एडजस्ट में, एडजस्टमेंट्स में। इसी तरीके से आपकी कैपिटल एडजस्ट हो जाएगी। सर कैसे? मकी देखो, आपको सबसे पहले यहाँ पर बैलेंस बीडी दे रखा होगा, ठीक है। मान लेते हैं आपको ए का फाइव लैक्स दे रखा है, बी का थ्री लैक्स दे रखा है। फिर आपकी जो एडजस्टमेंट्स होती हैं इस चैप्टर के अंदर कौन कौन सी सर? बाकी बेटा ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल होती है, फिर ट्रीटमेंट ऑफ रिजर्व्स होते हैं, ट्रीटमेंट ऑफ एक्यूमुलेटेड लॉसेज होते हैं, रिवैल्यूएशन का ट्रीटमेंट होता है, रिवैल्यूएशन प्रॉफिट और लॉसेज को बांटने का। उसके बाद यानी सारी एडजस्टमेंट्स के करने के बाद जो आपका बैलेंस सीडी आ जाता है उसको आप यहाँ लिखते हो। मान लेते हैं यहाँ पर हमने रिवैल्यूएशन प्रॉफिट बांट दिया और कुछ था ही नहीं, ये लीजिए रिवैल्यूएशन प्रॉफिट, हमने एक लाख रिवैल्यूएशन प्रॉफिट ए को दे दिया, एक लाख रिवैल्यूएशन प्रॉफिट बी को दे दिया। चलिए टोटल लगाते हैं एक बार। यहाँ पर हो गया बेटा सिक्स लैक्स, यहाँ पर हो गया four lakhs, six lakhs, four lakhs. तो सर जो हमारी एडजस्टमेंट के बाद जो हमारी कैपिटल निकल के आई वो सिक्स लाख और फोर लैक्स निकल करके आई। पर अब क्वेश्चन क्या कहेगा, क्वेश्चन कहता है कि हमें ये छह लाख और चार लाख कैपिटल नहीं चाहिए, हम चाहते हैं ये कैपिटल कैसी हो जाए, इक्वल हो जाए। मतलब partners की अभी कैपिटल किस रेशियो में है, देखा जाए तो सिक्स इस टू फोर की रेशियो में, यानी थ्री इस टू टू की रेशियो में। पर वो चाहते हैं ये कैपिटल इक्वल रेशियो में हो जाए, यानी वन इस टू वन की रेशियो में हो जाए। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा बेटा, सेम मेथड करना पड़ेगा जो हमने यहाँ पर किया। क्या किया, जो जिस रेशियो में पहले टॉफीज थी या जितनी जितनी टॉफीज थी सबको हमने प्लस किया, फिर उसको जिस रेशियो में बांटना था हमने उस रेशियो में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और जो भी डिफरेंस है उसको हमने एडजस्ट कर दिया। तो आइए यहाँ पर करेंगे। अब इसको एडजस्ट करना है तो एक काम कीजिए, इसको दोबारा से यहाँ पर बाय बैलेंस बीडी करके उतार लेंगे।
यानी छः लाख और चार लाख आपका आ जाएगा। अब मैंने कहा मुझे सर इसको क्या करना है, चेंज करना है, छः लाख चार लाख नहीं चाहिए, मुझे नया सीडी चाहिए। माँ की ठीक है जी, क्या चाहिए? मैं कि न्यू टू बैलेंस सीडी। अब ये बैलेंस सीडी तो बेटा पुराने वाला था, मैंने इसको दोबारा उतारा, अब इसको सही करूंगा क्योंकि मुझे पुराने वाला छः लाख और चार लाख नहीं चाहिए, मुझे तो न्यू वाला चाहिए। और कैसा चाहिए? इक्वल इक्वल चाहिए। तो सर इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले जो कैपिटल्स आई हैं आपकी, जो पुराना सीडी आया है, उन दोनों को प्लस करना पड़ेगा। आइए प्लस करते हैं। तो जब दोनों को प्लस करते हैं तो उसको बोल देते हैं टोटल एडजस्टेड कैपिटल। आइए देखते हैं टोटल एडजस्टेड कैपिटल कितनी होगी। ए की एडजस्टेड कैपिटल है बेटा सिक्स लैक्स और बी की जो है वो है फोर लैक्स। तो बेटा जो कैपिटल है टोटल फर्म के अंदर वो है टेन लाख रुपीस। अब ये चाहते हैं कि जो कैपिटल ये टेन लैक्स है ये इक्वल रेशियो में हो जाए। इक्वल रेशियो मतलब ए और के बी, ए और बी के बीच में बराबर बराबर बढ़ जाए। तो बेटा बराबर बराबर बांटने के लिए मुझे ए का शेयर और बी का शेयर देखना पड़ेगा, यानी ए की न्यू कैपिटल कितनी होगी और बी की न्यू कैपिटल कितनी होगी। आप लोग बताइए फटाफट। आप क्या करेंगे, अगर बराबर बराबर करनी है, दो partners हैं तो आधी आधी बांट दोगे, तो टेन लैक्स का हाफ और टेन लैक्स का हाफ, तो यानी ए की न्यू कैपिटल पता चल गई सर हमें फाइव लैक्स और बी की भी न्यू कैपिटल पता चल गई हमें फाइव लैक्स। यानी सर जो मुझे न्यू सीडी चाहिए वो फाइव लैक्स और फाइव लैक्स होना चाहिए। तो बेटा यहाँ पर सीडी हम क्या लिख देंगे, फाइव लैक्स और फाइव लैक्स। चलिए अब देखिए, अब हमने यहाँ पर क्या देखा कि सर ए के पास छह लाख रुपए थे, हमने कहा कि नहीं अब न्यू में आपको सिर्फ पांच लाख रुपए ही चाहिए। तो क्या करेंगे जल्दी बताइए। यहाँ छह लाख लिखा हमने, यहाँ पर भी छह लाख लिखा, छह लाख चाहिए, छह लाख हैं, पांच लाख चाहिए, तो उससे कहेंगे भैया आप एक लाख रुपए घर वापसी ले जाओ और यहाँ लिख देंगे टू बैंक। ठीक है जी। अब बी का देखें तो बी के पास कितने रुपए पड़े हैं, चार लाख रुपए पड़े हैं, पर मुझे चाहिए कितना, पांच लाख चाहिए सर। तो यहाँ पर टोटल लगाएंगे तो बेटा पांच लाख चाहिए और चार लाख है, तो उससे कहेंगे भाई आप एक लाख रुपए और लेकर के आइए, तो ये आ जाएगा बाय बैंक। सर पेपर में क्वेश्चन कैसा आएगा, कैपिटल एडजस्टमेंट का मेन बात ये आती है। तो बेटा देखो ऑब्वियस है आपके एमसीक्यूज आ रहे हैं पेपर में, तो पूरा अकाउंट बनाने को तो आपको नहीं आएगा। आपसे क्या पूछ लेगा कि यहां पर कितना एडजस्टमेंट किया है, यानी बी कितना लेकर के आएगा और ए कितना लेकर के जाएगा, या तो ये पूछ सकता है, या आपसे पूछ सकता है कि partners की न्यू कैपिटल कितनी कितनी होगी। तो इस क्वेश्चन को सर क्या हम अकाउंट बना के करेंगे? मैं कि बेटा नहीं, अकाउंट बना करके नहीं करेंगे, इसको हम सिंपल कर सकते हैं। आपको क्वेश्चन के अंदर एडजस्टेड कैपिटल दे रखी होगी ए और बी की। सर कैसे, मैं देखिए आपको इस तरीके से करना है, आपको ए की और बी की एडजस्टेड कैपिटल लिखनी है। सिक्स लैक्स और फोर लैक्स आपको ऐसे दे रखा होगा, तो यहाँ आप टोटल लगा लेंगे, कितना हो गया सर, टेन लैक्स। अब इस टेन लैक्स को आपको कैसे रेशियो में चाहिए सर, आपको इक्वल रेशियो में चाहिए। तो इक्वल रेशियो के लिए यानी सर फाइव लैक्स और फाइव लैक्स आपको चाहिए। तो यहाँ पर देखेंगे सिक्स लैक्स थी, फाइव लैक्स आपको चाहिए, तो बेटा यहाँ पर आ जाएगा वन लैख और यहाँ पर भी आ जाएगा वन लैख। छः लाख थी, पाँच लाख चाहिए, तो एक लाख उसको क्या कहेंगे कि भैया आप ले जाओ। ये देखो यहाँ पर क्रेडिट है और मुझे पाँच लाख का क्रेडिट चाहिए, तो यानी हमारे पास एक लाख का क्रेडिट ज़्यादा है, तो उसको कहेंगे भैया एक लाख आप डेबिट कर लो, ठीक है जी। और बी को क्या कहेंगे कि भाई साहब आपके पास चार लाख का क्रेडिट है, पर हमें आपके पास चाहिए पाँच लाख का क्रेडिट, तो आप एक लाख का क्रेडिट और ले आइए। अगर अब आपसे पूछता है उनकी न्यू कैपिटल कितनी होगी, तो आप बता देंगे पाँच लाख पाँच लाख होगी। और अगर आपसे पूछता है कि कौन कितने पैसे लेके आएगा, कितने पैसे लेके जाएगा, तो आप बता देंगे सर ए एक लाख रुपए लेके जाएगा और बी एक लाख रुपए लेकर के आएगा। चलिए जी एक क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है कि ए और बी दो partners हैं जो कि इक्वल partners हैं, वन इस टू वन की रेशियो में प्रॉफिट शेयर करते हैं और इनकी आपको एडजस्टेड कैपिटल दे रखी है, ए की सेवन लैक्स और बी की थ्री लैक्स। एडजस्टेड कैपिटल्स का मतलब क्या होता है कि इसमें गुडविल की, रिवैल्यूएशन की, रिजर्व्स की, लॉसेस की ट्रीटमेंट ऑलरेडी हो चुकी है। वो सारी एडजस्टमेंट्स करने के बाद जो कैपिटल्स आई हैं वो सेवन लैक्स और थ्री लैक्स आई हैं, ठीक है जी। और न्यू रेशियो है थ्री इज टू टू, यानी अब वो चाहते हैं कि जो उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो थ्री इज टू टू हो जाए। अब क्या कहते हैं, adjust the capitals of the partners according to their new profit sharing ratio. यानी वो चाहते हैं कि अब जो कैपिटल्स है partners की वो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में हो जाए। यानी अभी देखें तो किस रेशियो में बेटा, ए की सेवन लैक्स है, बी की थ्री लैक्स है, यानी अभी की रेशियो बात करें तो अभी की सेवन इज टू थ्री का रेशियो है, पर वो चाहते हैं कि किस रेशियो में हो जाए, थ्री इज टू टू की रेशियो में हो जाए। तो भैया कैसे करेंगे इसको, आइए फटाफट करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे partners की एडजस्टेड कैपिटल, ये लीजिए एडजस्टेड कैपिटल्स। तो आप इसको ओल्ड के नाम से भी ट्रीट कर सकते हो फिलहाल। तो ए और बी, बेटा ए की सेवन लैक्स है और बी की थ्री लैक्स है, ठीक है जी। तो टोटल कैपिटल ऑफ फर्म क्या हो गई, वो होगी बच्चे टेन लैक्स। अब फर्म क्या चाहती है ये जो टेन लाख रुपीस की जो कैपिटल है ए और बी की, वो किस रेशियो में हो जाए? न्यू रेशियो में हो जाए। न्यू रेशियो क्या है? थ्री इज टू टू। तो मैं क्या करूँगा, ये टेन लाख रुपीस को थ्री इज टू टू में बांट दूंगा और जैसे थ्री इज टू टू में बांट दूंगा वही मेरी न्यू कैपिटल्स मानी जाएंगी। ठीक है जी, तो आइए चलिए बांटते हैं एक बार इसको, यहीं पर बांट देते हैं ऊपर, ए का न्यू कैपिटल और बी का new capital, A's new capital और बीज न्यू कैपिटल। कैसे करेंगे? Ten lakhs, ten lakhs, three is to two, यानी टोटल पांच हिस्से करने हैं जिसमें से ए के तीन हिस्से और बी के दो हिस्से, यानी ten lakhs into three by five और ten lakhs into two by five. तो बेटा ए की टोटल कैपिटल कितनी हो गई? सिक्स लैक्स, और बी की न्यू कैपिटल कितनी हो गई? फोर लैक्स। तो बेटा बस इसको यहाँ पर लिख देंगे, ये लीजिए सिक्स लैक्स और बी की हो गई फोर लैक्स। और हमें पता है सर कैपिटल का बैलेंस जो होता है वो क्रेडिट होता है, तो यानी ए के पास सेवन लाख रुपीस का क्रेडिट था, बी के पास थ्री लाख रुपीस का क्रेडिट था। पर न्यू कैपिटल्स में देखा जाए तो मेरे को ए का सिक्स लाख क्रेडिट चाहिए और बी का सिर्फ और सिर्फ फोर लैक्स का क्रेडिट चाहिए। चलिए, तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा न्यू कैपिटल क्या होगी partners की, तो आप बता देंगे ए की न्यू कैपिटल सिक्स लैक्स होगी और बी की न्यू कैपिटल फोर लैक्स होगी। अब आपसे पूछते हैं कि एंट्री पास करो या ये बताओ कि कौन कितना पैसा लेकर आएगा, कौन कितना पैसा लेकर के जाएगा। तो बेटा देखो सेवन लैक्स का मुझे मेरे पास क्रेडिट पड़ा था, यानी ए के पास क्रेडिट पड़ा था सेवन लाख रुपीस का, पर हमने कहा कि आपको कितना मेंटेन करना है, छह लाख रुपए का क्रेडिट मेंटेन करना है, यानी छह लाख रुपए का क्रेडिट मेंटेन करना है, सात लाख रुपए का क्रेडिट है तो यानी एक लाख रुपए का क्रेडिट ज्यादा है, तो उसको क्या कहेंगे भैया आप एक लाख रुपए की कैपिटल कम कर लो, वापसी ले जाओ। अब बी की बात करें तो बी के पास तीन लाख रुपए का क्रेडिट है, पर हमें कितना चाहिए उसका, चार लाख रुपए चाहिए, यानी एक लाख रुपए उससे ज्यादा चाहिए। तो हम बी को कहेंगे एक लाख रुपए का क्रेडिट और दो, एक लाख रुपए घर से और लेकर के आओ। तो यानी ए को बोलेंगे कि ए की कैपिटल अकाउंट को एक लाख से डेबिट करेंगे और बी की कैपिटल अकाउंट को एक लाख से क्रेडिट करेंगे, तो जो हमारी कैपिटल्स हैं वो सिक्स लैक्स और फोर लैक्स हो जाएंगी, थ्री इज टू टू की रेशियो में हो जाएगी।